video editing ऐसी करो कि वीडियो देखने वाले का दिमाग खराब हो जाए। जी हाँ दोस्तों, आज की इस वीडियो में मैं आप लोगों के लिए कुछ ऐसी वीडियो लेकर आ गया हूँ जिसे बनाने के बाद अगर आप लोग अपने फ्रेंड को दिखा दोगे तो वो लोग आपसे सिर्फ एक ही चीज़ पूछेंगे, ये वीडियो बनी कैसे और ये वीडियो एंड कब होगी, यानी कि ये वीडियो ख़त्म कब होगी। तो सबसे पहले हम लोग प्रीव्यू को देख लेते हैं, फिर आगे की बात स्टार्ट करते हैं।
क्यों हिला डाला ना?
अगर मैं इस वीडियो को स्टॉप ना करता तब ये वीडियो आप लोग देखते रहते, देखते रहते, देखते ही रहते और सुबह से शाम, शाम से रात, रात से अगला दिन लग जाता और यही चीज़ कंटिन्यूस चलता रहता, लेकिन ये वीडियो कभी ख़त्म ना होती, क्योंकि इस वीडियो को हम लोग कहते हैं लूप वीडियो, जिसका कोई एंडिंग पार्ट नहीं होता है। तो आज की इस वीडियो में हम लोग भी कुछ इस टाइप की लूप वीडियो को बनाने वाले हैं और इसको बनाने के लिए हम लोग CapCut एप्लीकेशन का यूज़ करेंगे और CapCut एप्लीकेशन का सारा फीचर यूज़ करने के लिए हमें एक वीपीएन की ज़रूरत पड़ेगी। तो दोनों का लिंक मैंने डिस्क्रिप्शन में दे दिया, जाकर आप लोग डाउनलोड कर लीजिएगा। तब तक मैं मिलता हूं आप लोगों से मोबाइल के स्क्रीन पर।
तो इस टाइप की वीडियो बनाने के लिए सबसे पहले हमें एक नॉर्मल वीडियो शूट करना होगा। अब नॉर्मल वीडियो शूट कैसे करना है वो मैं आप लोगों को अपनी वीडियो दिखाकर समझा देता हूँ। तो ये मेरी नॉर्मल वीडियो है। अब इसको मैं प्ले करूँगा और एक एक करके समझाऊंगा कि कैसे आपको नॉर्मल वीडियो शूट करना है। तो इसको मैं प्ले करता हूँ। अब देखिए, इस वीडियो में जब आप लोग शूट करेंगे तो सबसे पहले आपको धक्का खाने वाला रिएक्शन देना है, इस तरह कि किसी ने आपको इस तरह धक्का दिया है। फिर से देख लीजिए, सबसे पहले आप लोग दीवार पे इस तरह धक्का खाएंगे, फिर कैमरे के सामने हाथ वेव करके आगे आएंगे, लास्ट में आपको चौंकने वाला रिएक्शन देना है। इतना करने के बाद कैमरे के सामने से हट जाइएगा, क्योंकि उसी जगह का हमें एक प्लेन बैकग्राउंड भी चाहिए होगा। तो कुछ इस टाइप की आप लोग नॉर्मल वीडियो शूट कर लीजिएगा। एक बार मैं आपको फिर से प्ले करके दिखा देता हूँ। सबसे पहले क्या करना है, दीवार पे धक्का खाना है, देखिए इस तरह। फिर कैमरे के सामने आगे बढ़ना है हाथ वेव करते हुए, लास्ट में आपको चौंकने वाला रिएक्शन देना है। इतना करने के बाद कैमरे से हट जाइए, क्योंकि उसी जगह का प्लेन बैकग्राउंड भी चाहिए। इस टाइप की नॉर्मल वीडियो शूट कर लीजिएगा। नॉर्मल वीडियो शूट करने के बाद अब इस वीडियो को हमें CapCut एप्लीकेशन के अंदर इंपोर्ट करना होगा, लेकिन उससे पहले हम लोग मोबाइल को वीपीएन से कनेक्ट कर लेंगे। तो वीपीएन को कनेक्ट कर लेते हैं मोबाइल से। कनेक्ट करने के बाद अब हम लोग CapCut एप्लीकेशन को ओपन करेंगे। यहाँ पर न्यू प्रोजेक्ट पर टैप करेंगे और अभी हम लोगों ने जो नॉर्मल वीडियो शूट किया उसको हम लोग सिलेक्ट कर लेंगे। सिलेक्ट करने के बाद नीचे ऐड वाले बटन पर टैप कर देंगे तो हमारी नॉर्मल वीडियो CapCut एप्लीकेशन के अंदर इंपोर्ट हो जाएगी। लास्ट में हमें CapCut एप्लीकेशन का वाटरमार्क दिखाई देगा, तो इसको आप लोग सबसे पहले डिलीट कर दीजिएगा। इतना करने के बाद अब हमारा जो सबसे पहला स्टेप है वो ये है कि वीडियो को हमें सिर्फ मेन पार्ट रखना है, बाकी का पार्ट हमें डिलीट कर देना है। अब वीडियो का मेन पार्ट क्या है वो मैं यहाँ पर आपको दिखाता हूँ। देखिए, ये सब हमारा वीडियो का एक्स्ट्रा पार्ट है, इसको हम लोग डिलीट करेंगे। वीडियो का मेन पार्ट वहाँ से स्टार्ट होगा जहाँ से हम लोग धक्का खा रहे हैं, यहाँ से, यहाँ से हमारा मेन पार्ट स्टार्ट हो रहा है। तो हमें क्या करना है, यहीं से वीडियो को पॉज करना है और वीडियो पे टैप करेंगे और यहीं से वीडियो को स्प्लिट कर देंगे। और जो हमारा पीछे का ये सब पार्ट है इसको हम लोग टैप करके इसको डिलीट कर देंगे। तो वीडियो हमारी यहाँ से स्टार्ट होनी चाहिए। इतना करने के बाद अब हमें फिर से इसको बीच से स्प्लिट करना है। कहाँ से स्प्लिट करना है मैं आपको दिखाता हूँ। जैसे ही मैं धक्का खा के हाथ नीचे कर रहा हूँ, देखिए हाथ नीचे कर लिया हूँ, यहीं से हमें वीडियो को फिर से स्प्लिट करना है। तो मैं वीडियो पे टैप करूँगा, इसको फिर से स्प्लिट कर दूंगा। तो वीडियो हमारी दो पार्ट में डिवाइड हो जाएगी। पहले पार्ट में हम लोग दीवार पे धक्का खाएंगे, दूसरे पार्ट में हम लोग कैमरे के सामने हाथ वेव करते हुए आगे बढ़ेंगे और चौंकने वाला रिएक्शन देंगे। अब जहां हम लोगों ने चौंकने वाला रिएक्शन दिया है फिर से हमें वहीं से वीडियो को स्प्लिट करना है। तो यहाँ पर मैं दिखाता हूँ, ये देखिए यहाँ पर मैं चौंक रहा हूँ, तो यहीं से हम लोग वीडियो को स्प्लिट करेंगे। फिर से वीडियो पे टैप करिएगा और यहाँ से इसको स्प्लिट कर दीजिएगा। तो वीडियो देखिए हमारी दो पार्ट में हमारी यहाँ डिवाइड हो चुकी है। पहले में हम लोग दीवार पे धक्का खाएंगे, दूसरे में हम लोग कैमरे की तरफ हाथ वेव करते हुए आगे बढ़ेंगे और चौंकने वाला रिएक्शन देंगे। अब जो हमारी ये लास्ट वाली क्लिप है, ये वाली क्लिप हमें नहीं चाहिए, इसको हम लोगों ने इसलिए रखा है क्योंकि हमें एक प्लेन बैकग्राउंड चाहिए, तो इसकी हमें एक फ़ोटो चाहिए होगा। तो वीडियो को यहाँ पर ले आइएगा, जो हमारी वाइट लाइन है प्लेन बैकग्राउंड पर ले आइएगा और वीडियो पे टैप करिएगा। तो स्लाइड करेंगे, लास्ट में एक ऑप्शन मिलेगा फ्रीज का। अब जैसे ही आप लोग फ्रीज पे टैप करेंगे तो देखिए यहाँ पर एक फ़ोटो बनकर तैयार हो जाएगी प्लेन बैकग्राउंड की। सिर्फ हमें यहाँ पर फ़ोटो चाहिए और जो हमारा ये सब वीडियो है इसको हम लोग डिलीट कर देंगे। ये सब हमारा एक्स्ट्रा पार्ट है। डिलीट करने के बाद अब हमारे यहाँ पर हमारे पास क्या बचा, पहली वीडियो बची जहाँ पर हम लोगों ने दीवार पे धक्का खाया है। दूसरी वीडियो क्लिप है जहाँ हम लोग कैमरे के सामने हाथ वेव करते हुए आगे बढ़ रहे हैं और चौंकने वाला रिएक्शन दे रहे हैं। थर्ड हमारी फ़ोटो है जो कि प्लेन बैकग्राउंड की है। तो इस तरह आप लोग कुछ वीडियो को एडजस्ट कर लीजिएगा। इतना करने के बाद अब आइएगा पहले वाली वीडियो क्लिप पे जहां हम लोग दीवार पे धक्का खा रहे हैं। इस वीडियो क्लिप पे ले आइएगा एकदम लास्ट पे, यानी कि पहले हम लोग कैमरे के सामने आगे आएंगे, ये हमारी पहली वीडियो क्लिप हो जाएगी। इसके बाद हमारी ये प्लेन बैकग्राउंड वाली फ़ोटो रहेगी और लास्ट में हमारी ये दीवार पे जब हम लोग धक्का खा रहे हैं ये वाली वीडियो क्लिप रहेगी। इस तरह करने के बाद अब सबसे पहले इसको सबसे पहले डबल फिंगर से थोड़ा जूम कर लीजिए ताकि वीडियो आपकी परफेक्ट बन सके। अब जो अब जो आप लोगों ने ये फ़ोटो ली थी, इसकी इस फोटो की टाइम ड्यूरेशन आपको करना है 0.2 सेकेंड। तो इस पर टैप करिए और इसको क्रॉप करके कर लीजिएगा 0.2 सेकेंड की, यानी कि जो प्लेन बैकग्राउंड की टाइम ड्यूरेशन रहेगी फ़ोटो की वो रहेगी 0.2 सेकेंड। 0.2 सेकेंड हमने क्या कर दिया है, फ़ोटो की टाइम ड्यूरेशन को कर दिया है, जो कि हमारा प्लेन बैकग्राउंड फ़ोटो है। इतना करने के बाद अब हमारी जो ये वाली वीडियो क्लिप है जिसमें हम लोग धक्का खा रहे हैं, एक, इसके एकदम स्टार्टिंग में आइएगा और इसकी भी हमें एक फ़ोटो चाहिए, तो एकदम लास्ट में आइएगा, यहाँ पर फ्रीज वाला ऑप्शन मिलेगा, इसको टैप कर दीजिएगा। तो जो हमारी ये धक्का खाने वाली वीडियो क्लिप है इसकी स्टार्टिंग की फ़ोटो यहाँ पर बनके तैयार हो जाएगी। अब इस फोटो को भी हमें क्रॉप करके 0.2 सेकेंड की कर देना है। देखिए।
इसको क्रॉप करके 0.2 सेकेंड की कर देना है। अब इस फोटो को हमें क्या करना है, ओवरले वाले ऑप्शन में लाना है, यानी कि नीचे वाले लेयर में लाना है। तो हमें क्या करना होगा, इस फोटो पे आना है, टैप करना है, नीचे हमें एक ऑप्शन मिलेगा ओवरले का, ओवरले पे टैप कर देना है। तो फोटो हमारी क्या हो जाएगी, ओवरले वाले लेयर में आ जाएगी। और इसको ले आके रख लेना है जो हमारी प्लेन बैकग्राउंड वाली फोटो है उसको नीचे, कुछ इस तरह से। एकदम आप लोग ध्यान से अच्छे से करिएगा, टाइम लेके करिएगा ताकि आपकी वीडियो परफेक्ट बन सके। इतना करने के बाद अब हमारी ये वाली जो फोटो है इसका हमें बैकग्राउंड रिमूव करना है। तो इस वाली फ़ोटो पे टैप करिएगा, नीचे आपको कटआउट का ऑप्शन मिलेगा, उस पर टैप करके आइएगा। पहला ऑप्शन मिलेगा रिमूव बैकग्राउंड का, तो इस पर आप लोग टैप करेंगे तो यहाँ पर आपकी फ़ोटो का बैकग्राउंड रिमूव हो जाएगा। टिक करके इसे डन कर दीजिएगा। अब देखिए हमें क्या करना है, इस फोटो के लास्ट में आना है तो एकदम व्हाइट वाली लाइन को बाहर ले आइएगा और फोटो पे टैप करिएगा तो फोटो के एकदम लास्ट में आप लोग आ जाएंगे। यहाँ पर आपको एक की फ्रेम लगाना होगा, तो यहाँ पर आपको की फ्रेम वाला दिख रहा है, इस पर आप लोग टैप करिएगा तो यहाँ पर आप लोग देख सकते हैं की फ्रेम हमारा लग चुका है। इसी तरह इसी फोटो के स्टार्टिंग में भी हमें की फ्रेम लगाना है, तो फिर से इस तरह बैक आइए और फोटो पे टैप करिए तो फोटो के एकदम स्टार्टिंग में आप लोग आ जाएंगे। स्टार्टिंग में आने के बाद फिर से की फ्रेम लगाइए और इस फोटो को कर लीजिए इस तरह बड़ा, यहाँ पर इतना बड़ा आप लोग कर लीजिएगा इसको। इतना करने के बाद हमारी यहाँ पर 90% वीडियो रेडी हो चुकी है। मैं थोड़ा सा आपको प्ले करके दिखाता हूँ, देखिए इस तरह वीडियो हमारी रेडी हो जाएगी। लास्ट में हमें क्या करना है, ग्रीन स्क्रीन वाली वीडियो लगाना है जिसमें हम लोग अपने फिंगर को फ्लिक कर रहे हैं। तो ग्रीन स्क्रीन वीडियो का लिंक मैंने आपको डिस्क्रिप्शन में दे दिया, जाकर आप लोग डाउनलोड कर लीजिएगा। अब ग्रीन स्क्रीन वीडियो को लगाने के लिए हमें क्या करना होगा, नीचे हमें ओवरले का ऑप्शन मिलेगा, इस पर टैप करिएगा, ऐड ओवरले पे टैप करिएगा और यहाँ से आप लोग ग्रीन स्क्रीन वीडियो को सिलेक्ट कर लीजिएगा, जिसका लिंक मैंने आपको डिस्क्रिप्शन में दे रखा है, जाकर डाउनलोड कर लीजिएगा। तो ग्रीन स्क्रीन वीडियो को सिलेक्ट करने के बाद नीचे ऐड वाले बटन पे टैप कर दीजिएगा। तो यहाँ पर आप लोग देख सकते हैं हमारी ग्रीन स्क्रीन वीडियो आ चुकी है। यहाँ पर ग्रीन स्क्रीन वीडियो में क्या हो रहा है, फिंगर को अपने फ्लिक कर रहे हैं इस तरह। तो इस वीडियो में जो ग्रीन स्क्रीन है यानी कि जो ग्रीन कलर है इसको सबसे पहले हमें हटाना होगा। तो उसके लिए हम लोग ग्रीन स्क्रीन वाली वीडियो पे टैप करेंगे, नीचे हमें एक ऑप्शन मिलेगा कटआउट का, कटआउट वाले ऑप्शन पे टैप करेंगे। थर्ड ऑप्शन मिलेगा क्रोमा की का, क्रोमा की पे टैप करेंगे और सर्कल को ले आएंगे ग्रीन कलर पे इस तरह। ग्रीन कलर पे लाने के बाद इंटेंसिटी पे आएंगे और इसकी इंटेंसिटी कर देंगे एट। एट करने के बाद देख सकते हैं ग्रीन कलर हमारा हट चुका है और इसको टिक करके हमें डन कर लेना है। इतना करने के बाद अब हमें इस ग्रीन स्क्रीन को थोड़ा एडजस्ट करना होगा, तो थोड़ा छोटा करके और एकदम लास्ट में इस तरह आप लोग लगा लीजिएगा इसको, जिस तरह मैं लगा रहा हूँ। लगाने के बाद अब हमें इसको एडजस्ट इस तरह करना है कि जैसे मैं हाथ को फ्लिक करूँ, फिंगर को देखिए, फिंगर को इस तरह फ्लिक करूं तो वहीं से हमारी बॉडी पीछे चली जाए। तो इसको आप लोग एडजस्ट करिएगा अपने हिसाब से। देखिए मैं जैसे कर रहा हूं, देखते रहिए। आपको कुछ इस हिसाब से इसको एडजस्ट करना है कि जैसे आप लोग फिंगर को फ्लिक करें वैसे ही बॉडी आपकी पीछे चली जाए। ये देखिए मैं फ्लिक कर रहा हूँ तो पीछे हमारी बॉडी जा रही है। फिर से देखिए, ये थोड़ा सा और इसको आगे ले आता हूँ। ये अब यहाँ पे परफेक्ट हमारी यहाँ पर बन चुकी है। मैं आपको यहाँ से फिर से प्ले करके दिखाता हूँ। देखिए।
देखिए हमारी यहाँ पर वीडियो बनकर रेडी हो चुकी है। लास्ट में हमें यहाँ पर साउंड इफेक्ट लगाना है, तो साउंड इफेक्ट का भी लिंक मैंने आपको डिस्क्रिप्शन में दे दिया, जाकर डाउनलोड कर लीजिएगा। साउंड इफेक्ट लगाने के लिए हमें क्या करना होगा, सबसे पहले बैक आइए। जब बैक आ जाएंगे तो यहाँ पर एक ऑप्शन मिलेगा ऐड ऑडियो का। ऐड ऑडियो पे टैप करिएगा, साउंड पे टैप करिएगा और यहाँ पर आपको फोल्डर वाला ऑप्शन दिखेगा, इस पर आप लोग टैप करिएगा। इतना करने के बाद फ्रॉम डिवाइस पे टैप करिएगा और यहाँ पे सर्च करिएगा जो आपके साउंड इफेक्ट का नाम है। तो साउंड इफेक्ट का नाम है यू एम पी एच। इस तरह आपको यहाँ पे साउंड इफेक्ट वाला मिल जाएगा। यहाँ पर देख सकते हैं साउंड इफेक्ट आ चुका है। इसको यूज़ करने के लिए सामने इसके प्लस वाला आइकन दिख रहा है, इस पर टैप कर दीजिएगा। तो यहाँ पर साउंड इफेक्ट हमारा आ चुका है। अब इस साउंड इफेक्ट को कहाँ लगाना है, जहाँ पर हम लोग हमारी बॉडी फ्लिक होकर पीछे जा रही है दीवार पे। तो इसको मैं आगे ले आऊँगा। तो यहाँ पर हमारी फ्लिक होकर बॉडी जा रही है आगे, तो इसको मैं इस तरह कुछ एडजस्ट कर लूँगा। आप लोग भी अपने हिसाब से इसको एडजस्ट करिएगा। यहाँ पर फाइनली वीडियो रेडी हो चुकी है। मैं आपको फिर से प्ले करके आपको दिखाता हूँ फुल स्क्रीन में, देखिए। तो देख सकते हैं यहाँ पर हमारी वीडियो रेडी हो चुकी है। यहाँ पर जो हमारा ये ग्रीन स्क्रीन वाली वीडियो ये थोड़े लंबी जा रही है, तो इसको आप लोग वीडियो के हिसाब से कट आउट कर लीजिएगा। तो ग्रीन स्क्रीन वाली वीडियो पे टैप करिएगा तो यहाँ पर देखिए ये लंबी हो रही है, तो इसको ले आइएगा जहाँ तक हमारी वीडियो है। इतना करने के बाद वीडियो हमारी यहाँ पर फाइनली रेडी हो चुकी है। अब इसको लूप वीडियो में कैसे कन्वर्ट करना है वो मैं आपको बताता हूँ। तो यहीं से आप लोग वीडियो को सबसे पहले एक्सपोर्ट कर लीजिएगा। तो एक्सपोर्ट वाले बटन पर टैप करेंगे तो यहाँ पर वीडियो आपकी एक्सपोर्ट होना स्टार्ट हो जाएगी। अगर आपको ट्यूटोरियल अच्छा लग रहा होगा तो कमेंट करके हमें ज़रूर बता दीजिएगा। वीडियो हमारी एक्सपोर्ट हो चुकी है, अब इसको डन कर देना है। डन करने के बाद न्यू प्रोजेक्ट पर टैप करिएगा और अभी आप लोगों ने जो वीडियो को एक्सपोर्ट किया उसको आप लोग सिलेक्ट कर लीजिएगा। सिलेक्ट करने के बाद नीचे ऐड वाले बटन पर टैप कर दीजिएगा। तो यहाँ पर हमारी वीडियो आ चुकी है। मैं आपको थोड़ा प्ले करके दिखाता हूँ, ये देखिए वीडियो आ चुकी है। अब हमें क्या करना है, देखिए लास्ट में वाटर मार्क दिखाई देगा तो इसको आप लोग डिलीट कर दीजिएगा। अब लूप वीडियो बनाने के लिए कुछ नहीं करना, सीधा इसी वीडियो क्लिप को हमें कॉपी करना है। तो वीडियो क्लिप पे टैप करिएगा, नीचे आपको एक ऑप्शन मिलेगा कॉपी का। यहाँ पर आप लोग देख सकते हैं कॉपी वाला ऑप्शन आ गया है। जैसे ही इस पर टैप करेंगे तो वीडियो क्लिप्स कॉपी हो जाएगी। अब जितनी लंबी आपको लूप वीडियो बनाना उतनी बार इसको कॉपी करते चले जाइएगा, वीडियो आपकी यहाँ पर बनती चली जाएगी। देखिए मैं आपको थोड़ा सा कॉपी करके दिखाता हूँ। तो यहाँ पर मैंने सात से आठ बार कॉपी कर दिया है वीडियो को। तो यहाँ पर मेरी फाइनली लूप वीडियो बनकर रेडी हो चुकी है। अब मैं आपको फुल स्क्रीन में प्ले करके एक बार दिखा देता हूँ, देखिए। तो देख सकते हैं कितनी आसानी से हमारी ये लूप वीडियो बनकर रेडी हो चुकी है। अब फाइनली इसको एक्सपोर्ट करने के लिए ऊपर एक्सपोर्ट वाले पे टैप करिएगा तो वीडियो आपकी एक्सपोर्ट होना स्टार्ट हो जाएगी। उम्मीद करता हूँ आपको वीडियो अच्छी लगी होगी। अगर वीडियो अच्छी लगी तो प्लीज़ वीडियो को ज़रूर लाइक करिएगा और अगर आप लोग इस चैनल पर नए हैं तो प्लीज़ चैनल को भी ज़रूर सब्सक्राइब कर लीजिएगा। टिल then good bye, मिलते हैं अगली वीडियो में। Thank you.